When I let go of what I am I become what I might be का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। इस बात को बड़ी गहराई से कहा गया है, इसलिए आपको भी गहराई से ही समझना होगा। इसमें सबसे पहले कहा गया है कि when I let go of what I am यानी कि आज के दिन मैं जो भी हूँ या मैं जहाँ से अभी आया हूँ या मैं जैसा भी हूँ, उस चीज़ को अगर मैं एक बार छोड़ देता हूँ, यानी कि उस चीज़ से अपने आप को डिटैच कर लेता हूँ तो I become what I might be तो मैं वो बन जाता हूँ जो मैं बन सकता था या मैं बन सकता हूँ। यानी कि इसको थोड़ा और समझा देता हूँ, मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। यानी कई बार कुछ लोग जो हैं वो ये सोचते हैं कि मैं तो इस गरीब परिवार से बिलोंग करता हूँ या मैं तो इस कास्ट से बिलोंग करता हूँ या मैं ऐसी जगह से बिलोंग करता हूँ कि जहाँ से कुछ बड़ा नहीं किया जा सकता या जहाँ से जो मैं चाहता हूँ वो नहीं किया जा सकता। लेकिन जब आप अपने मन को इसका अपोजिट बताते हैं, यानी कि आप कहते हैं कि ठीक है मैं कहीं से भी आया हूँ, लेकिन एक इंसान कोई और इंसान किसी और जगह से आके यहाँ पहुँच सकता है, इतना कर सकता है, तो मैं भी कर सकता हूँ। तो यानी कहने का मतलब ये है कि जब आपकी जो पर्सनल लिमिटेशंस हैं, जो आपकी बाउंड्रीज़ हैं या आपका जो कंफर्ट जोन है, उसको छोड़कर या जो आप आज हैं उस चीज़ से डिटैच होके उस चीज़ के लिए काम करने लग जाते हैं जो आप बनना चाहते हैं, तो आप वो बन सकते हैं। और इसी के लिए कहा जाता है when I let go of, यानी कि जब मैं उस चीज़ को छोड़ देता हूँ या जाने देता हूँ, what I am यानी कि जो आज मैं हूँ, I become what I might be, तो मैं वो बन जाता हूँ जो मैं बन सकता हूँ या बन सकता था। यानी कि जब आप अपनी अब वाली इंडिविजुअलिटी को छोड़कर आगे वाली की तरफ जब बढ़ना शुरू कर देते हैं तो उसके लिए ऐसा कहा जाता है। इसके बारे में और अधिक पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।